Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, Reasoning Mentor at Abhimanu IAS, and welcome again to the another session of अभ्यास 2.0 जो कि हरियाणा सिविल सर्विसेज 2024 के लिए। आज के इस रीजनिंग के सेशन में आज हम डिस्कस करेंगे verbal reasoning, that is statement based जो क्वेश्चंस हैं उनके रिलेटेड जो सेकंड पार्ट हम आज डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट हमारे चैनल पे अपलोड हो चुका है, I hope आपने उसको भी गो थ्रू किया होगा और आपने साथ ही साथ इस रीजनिंग की जितने भी प्रीवियस वीडियो जो अपलोड हो चुकी हैं उनको भी आपने अच्छे से गो थ्रू किया होगा। ठीक है, तो आज हम इसमें तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे, ठीक है, जिसमें कि statement and argument, state cause and effect, statement and course of action, तो ये सभी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। चलिए हम सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो सेकंड पार्ट है, ठीक है, जिसमें कि हम स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सिक्सटीन्थ सेशन है हमारा रीजनिंग का। ठीक है, देखिए इसमें आपको जो आपका हरियाणा सिविल सर्विसेज के लिए जो फास्ट ट्रैक बैच है, इसमें आपको क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हो रही हैं। आपका अगर हम abhimanu IAS की बात करें तो abhimanu IAS HCS preparation के लिए नंबर वन इंस्टीट्यूट है। ठीक है, 41 प्लस सिलेक्शन थी 2021 में, 27 प्लस सिलेक्शन थी 2022 में। ठीक है, तो देखिए क्या क्या चीज़ें आपको अवेलेबल हो रही हैं। Offline classes, online classes, C set classes, PDF and notes, test series as well as आपको मेंटोरशिप भी इसमें अवेलेबल हो रही है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें इसमें अवेलेबल हैं। और साथ ही साथ अगर आपने हमारा व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप भी ज्वाइन नहीं किया तो उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक भी आपको बायो में मिल जाएगा। अब देखिए आपको यहाँ पे जो पहला टॉपिक है that is statement and course of action. Course of action होता क्या है? स्टेटमेंट होगी आपकी, कोई भी आपको सिचुएशन दी जाएगी, कोर्स ऑफ एक्शन हो गया उसका अप्रोप्रिएट, उस प्रॉब्लम का, उस सिचुएशन का प्रॉपर जो सोल्यूशन होगा, अगला स्टेप क्या होना चाहिए वो चीज़ आपको उसमें बताई गई है। देखिए मैं प्रॉपरली यहाँ पे पढ़ता हूँ। Course of action means take a decision, हमें डिसीजन लेना। ऑलरेडी हमने एक डिसीजन मेकिंग भी टॉपिक जो है किया हुआ है, तो उसी की तरह थोड़ा रिलेटेड है, बट हमें इसमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान भी रखना पड़ेगा। ठीक है, based on the given situation, situation होगी या प्रॉब्लम होगी आपको दी जाएगी कोई भी प्रॉब्लम। ठीक है, the decision has to be taken in regard regard of the problem और any scenario on the basis of information is given. कोई भी सिनारियो है, कोई भी प्रॉब्लम है उसके रिगार्ड में, ठीक है, और बोला गया किस तरह से हमें क्या करना है, हमें लॉजिकली हमें लॉजिकली देखना है और प्रैक्टिकली भी देखना है, फिजिबिलिटी भी देखनी है, ठीक है, ध्यान रखना है उसका, फिजिबिलिटी देखनी है और उस प्रॉब्लम का हमें सोल्यूशन देखना है, ठीक है, एनालाइज करके उसके फैक्ट्स को, ठीक है, जो भी जो भी आपको सिचुएशन दी है उसके फैक्ट्स को एनालाइज करना है। अब यहाँ पे आपको टिप्स दी गई हैं, टिप्स का ध्यान रखें। Tips to find the right course of action, right course of action, ठीक है, प्रॉपर, क्योंकि आपको कोर्स ऑफ एक्शन एक से ज्यादा भी बन सकते हैं, ठीक है, तो हमें प्रॉपर देखना है उसमें। Analyse the course of action with logic, logic as it solve the solves और लेसन द प्रॉब्लम। या तो सॉल्व होनी चाहिए प्रॉब्लम या कम होनी चाहिए प्रॉब्लम, ठीक है, मतलब वो जो बढ़ चढ़ के है उसको हम थोड़ा सा उसमें कम कर पाए। The course of action should not create new problem. ऐसा ना हो कि एक प्रॉब्लम तो खत्म हो जाए बट उससे एक और प्रॉब्लम जो है क्रिएट हो जाए, तो इस चीज का ध्यान रखना है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है डोंट मेक ओन परसेप्शन। कोई भी अपनी परसेप्शन नहीं बनानी है, हम अपनी तरफ से कुछ भी जो है इमेजिन नहीं कर, कर सकते जिसको हम इसमें इंक्लूड कर पाए, तो कोई भी अपनी परसेप्शन नहीं करनी है। डोंट मेक पार्शियल व्यू, कोई भी पार्शियल व्यू हमारा नहीं होना चाहिए, ठीक है, कि एक चीज को जो है हम जो है सपोर्ट कर रहे हैं, एक चीज को जो है इग्नोर कर रहे हैं, उसको रिजेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, the course of action always positive, ये आपका हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, positive in nature and action related punishment and harsh harsh condition and strict और अनडेमोक्रेटिक शुड बी अवॉइडेड। जो स्ट्रिक्ट आप ये जो जो भी स्टेप्स होंगे या हार्श uh, जो है स्टेप्स होंगे या डेमो अनडेमोक्रेटिक स्टेप्स हैं, उनको हमें अवॉइड करना है। ये कोई भी पनिशमेंट की फॉर्म में नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, acts according act according to the rules of organisation, organisation के रूल के अकॉर्डिंग चलना है। That is the course of action should not be against the rule of organisation. ऐसा ना हो कि जो ऑर्गेनाइजेशन किसी की ऑर्गेनाइजेशन की सिचुएशन आपको दी है उसके अगेंस्ट में कोई भी हमारा कोर्स ऑफ एक्शन बन जाए, ठीक है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। Existing actions are not effective course of action. अगर एग्जिस्टिंग जो जो भी आपके कोर्स ऑफ एक्शन है, ठीक है, एग्जिस्टिंग एक्शन जो है वो कोई भी कोर्स ऑफ एक्शन नहीं होता, ठीक है, ऑलरेडी जो एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो हमें क्या करना है, so always an improved course of action should be there, ठीक है। तो हमें क्या करना है, एक जो इम्प्रूव्ड कोर्स ऑफ एक्शन है, जो मतलब जो सिचुएशन है उसकी जो भी सिचुएशन या सिनेरियो उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आ रहा है, ठीक है, उसको लेसन कर रहा है, वो हमारा कोर्स ऑफ एक्शन होगा। हमारा कोई भी ऐसा एग्जिस्टिंग कोर्स ऑफ एक्शन जो कि स्टेटमेंट में ही गिवन है उसको हम इसमें अडॉप्ट नहीं कर सकते, ठीक है, वो हमारा प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन नहीं माना जाएगा। आगे चेक फिजिबिलिटी, फिजिबिलिटी चेक करनी है, फिजिबल है कि नहीं, प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि नहीं, ठीक है, वो हमें चेक करना है, ठीक है। और क्या करना है, and also a simple problem can not have complex course of action. ऐसा ना हो कि कॉम्प्लेक्स कोर्स ऑफ एक्शन आप उसमें दे दो तो वैसा नहीं होगा, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखना।
There are two feasible course of action, तो अगर आपके पास दो फिजिबल कोर्स ऑफ एक्शन, दो प्रैक्टिकल कोर्स ऑफ एक्शन है, तो उस केस में क्या करना है, तो दोनों के दोनों आपके क्या होंगे, कोर्स ऑफ एक्शन होंगे, मतलब दोनों को ही फॉलो किया जाएगा, बट इसको हम आइदर और में नहीं लेंगे, ठीक है। ध्यान रखना, दोनों में से एक अगर आपको बोल, आप बोल लो तो वो नहीं होगा, दोनों के दोनों ही आपके कोर्स ऑफ एक्शन में काउंट होंगे कि पहला भी कोर्स ऑफ एक्शन है और दूसरा भी कोर्स ऑफ एक्शन है, ठीक है। तो ये आपका रहेगा इसमें कोर्स ऑफ एक्शन के रिगार्डिंग। अब हम इसके क्वेश्चंस को देखते हैं कि हमें इसमें किस तरह से इनको अप्लाई करना है। जैसे कि गिवन है यहाँ पे स्टेटमेंट में गिवन है, since the launching in 1981, since the launching in 1981, Vayudoot has so far accumulated losses amounting 153 crore. 153 crore के जो है लॉसेस को जो है एक्यूमुलेट कर चुका है कौन सा, ये वायुदूत, ठीक है। वायुदूत कोई भी आप बोल के चल सकते हो कि ये कंपनी है कोई, ठीक है, जो एयरवेज की कंपनी है, तो उसमें 1981 के बाद से अब तक ये 153 करोड़ तक जो है लॉसेज झेल चुका है, लॉसेज कर चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या प्रॉब्लम बताई जा रही है, प्रॉब्लम ये बताई जा रही है कि वायुदूत कंपनी 1981 से अब तक 153 करोड़ है, तो हमें क्या करना है, या तो उसको लॉसेस को कंट्रोल करें, ठीक है, या हम इसके रिगार्डिंग कुछ इंप्रूवमेंट बताएं जिससे हम इसमें जो है इसमें बेनिफिट में इसको लेके आए, हम गेन्स में इसको लेके आए। तो कोर्स ऑफ एक्शन हम यहाँ पे देखेंगे। पहला कोर्स ऑफ एक्शन है Vayudoot should be directed to reduce wasteful expenditure and to increase passenger fare, ठीक है। देखिए क्या करना चाहिए इनको, अब देखिए क्योंकि हमें इसको गेन में लेके आना है तो ऑब्वियसली हमें क्या करना पड़ेगा, जो भी जहां पे भी हम जो है वेस्ट कर रहे हैं मनी, ठीक है, वेस्टफुल एक्सपेंडिचर जो भी है उसको हमें क्या करना है, उसको कम करना है, उसको कंट्रोल कर दो, ठीक है, और साथ ही साथ पैसेंजर का फेयर उसमें बढ़ा दो, ठीक है। तो इससे क्या हो सकता है, इससे आपका जो है आ, इसमें आ, क्या बन सकती है, ये बेनिफिट में आ सकता है, गेन्स में आ सकता है। सेकंड देखें, an amount of about 300 crore should be provided to the Vayudoot to make the airline economically viable. अब देखिए जो पहले से लॉस में चल रही है उसमें हम क्या करेंगे, अगर मैं 300 करोड़ उसमें डाल दूंगा तो हो सकता है कि उसमें इंप्रूवमेंट हो जाए, क्योंकि हमें इसको इम्प्रोवाइज कर, इम्प्रूव करना है। तो क्या होगा, इसी में अगर मैं 300 करोड़ इसमें डाल दूंगा, पहले से लॉस में चल रही है, ठीक है, तो इसमें इससे तो हम कंट्रोल कर पा रहे हैं, इससे हम इंप्रूवमेंट कर पाएंगे, ठीक है। तो क्या होगा इसमें, इसमें बोथ वन एंड टू जो होंगे आपके कोर्सेज ऑफ एक्शन में काउंट होंगे, ठीक है, क्लियर। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, A major coal power plant in north region of the country, कोई भी कंट्री है, ठीक है, उसके नॉर्थ रीजन में जो कोल पावर प्लांट है is left with coal for only three days which may cause a major blackout in the region. ठीक है, देखिए उस रीजन की, नॉर्थ रीजन की बात कर रहे हैं, उसमें ब्लैकआउट की सिचुएशन बन सकती है अगर हम जो है इसमें कोल, कोल जो बताया गया यहाँ पे कि सिर्फ तीन दिन का है, ठीक है। तो अब देखिए आपको देखने से ही पता चल रहा है कि हमें क्या करना है। हमें सबसे पहले जो यहाँ पे मेजर ब्लैकआउट की यहाँ पे जो बात की गई है, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसको क्या करना है, इसको सॉल्व करना है। और साथ ही साथ क्योंकि यहाँ पे कोल कितने दिन का बचा है, कोल जो है सिर्फ तीन दिन का बचा है, सिर्फ तीन दिन का। तो इसको सॉल्व कैसे किया जा सकता है? देखिए यहाँ पे दो कोर्सेस ऑफ एक्शन है। पहला है government should start building a hydro power plant in the region. अब देखिए हमें क्या करना है, देखिए ये सोल्यूशन हो सकता है कि कोल पावर प्लांट की जगह हम जो है हाइड्रो पावर प्लांट उसमें बना दें, बट को जो हाइड्रो पावर प्लांट है वो एक दिन की बात तो नहीं है, एक दो दिन की बात में जो हम एक दो दिन में उसको खड़ा कर दें बना के, ऐसा तो नहीं होगा। तो ये जो इसका कोर्स ऑफ एक्शन है ये फिजिबल तो है, बट ये जो है टाइम टेकिंग है। तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए इस ब्लैकआउट का जो प्रॉब्लम का सोल्यूशन चाहिए। तो क्या बनेगा, government should start supplying coal to the power plant with an immediate effect. तो गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, इमीडिएटली जो है कोल की सप्लाई को स्टार्ट कर देना चाहिए, ठीक है, ताकि ये जो सिचुएशन है ये हो ही ना पाए, ठीक है। तो क्या बनेगा इसमें, सेकंड आपका प्रॉपर कोर्स ऑफ एक्शन या अप्रोप्रिएट कोर्स ऑफ एक्शन बनेगा, that is only B is the course of action, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव कर रहे हैं। अब इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, देखिए गिवन है the meteorological department of India has warned a cyclone approaching the country's eastern coast. Eastern coast की बात हो रही है यहाँ पे, ईस्टर्न कोस्ट जो जहाँ पे हमारा जो है, हम इंडिया का ही एग्जांपल ले लेते हैं, तो ईस्ट ईस्टर्न कोस्ट में जितने भी हमारे यहाँ पे जो भी स्टेट्स हैं उनको वार्न कर दिया गया है, ठीक है, कि यहाँ पे क्या आ रहा है, साइक्लोन जो है अप्रोच कर रहा है। अब इसका कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, कुछ मेजर्स यहाँ पे हमें लेने पड़ेंगे। तो मेजर्स क्या क्या होंगे, कोर्स ऑफ एक्शन देखिए इसमें क्या बनेगा, fisherman must be told not to venture out in the sea. Fisher fisherman को क्या बोलना चाहिए, पहले से उनको ये जारी कर देनी चाहिए एडवाइजरी कि वो सी में वेंचर करने के लिए ना जाए, ठीक है, ये तो पहला आपका सही होगा, yes, course of action proper है। Second, people in the potentially affected areas must be adequately informed of approaching cyclone. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ईस्टर्न पार्ट ऑफ कंट्री इस तरफ जो है साइक्लोन आ रहा है, तो इसका हमें क्या करना है, हमें इसके लिए जो भी स्टेट्स हैं, जो भी आपके यहाँ पे ईस्ट कोस्ट में स्टेट्स जो उनकी बॉर्डर्स आ रही हैं, उनको हमें इन्फॉर्म करना पड़ेगा, ताकि वहाँ पे जो जो भी मतलब पहले से इनको वार्निंग जारी कर दी जाए ताकि वो पहले से उसको तैयार हो जाए, ठीक है, फेस करने के लिए। नेक्स्ट है hospitals in the potentially affected areas must be put on high alert. Hospital जितने भी हैं उस एरिया में उसको हाई अलर्ट पे रखा जाए ताकि अगर कोई ऐसी मिस हैपनिंग होती है तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए वो तैयार रहें, ठीक है। तो ये आपके तीनों के तीनों क्या बन रहे हैं, ये तीनों आपके अप्रोप्रिएट कोर्स ऑफ एक्शन बन रहे हैं। मतलब क्या आएगा, all are the appropriate course of action, all follow, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से क्वेश्चन होगा, ठीक है। अब देखिए जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, इसमें आपको तीन आपको वही जो है कोर्सेज ऑफ एक्शन दिए हैं। इस क्वेश्चन में क्या गिवन है, मिस्टर एक्स, कोई भी मिस्टर एक्स का कोई भी मतलब नाम का बंदा हो सकता है, is secretly selling expired medicines in his store in order to evade losses. देखिए एक्सपायर, जब मेडिसिन एक्सपायर हो जाती है तो वो किसी काम की नहीं रही। तो जो, जो यहाँ पे इसका केमिस्ट है, ठीक है, ये क्या कर रहा है, मेडिकल जो एक्सपायर्ड मेडिसिन है इनको वो अभी भी सेल कर रहा है। तो उसके लिए क्या चाहिए, देखिए वो अपने लॉस से बचना चाहता है क्योंकि वो किसी काम के नहीं है। तो इसके लिए यहाँ पे ये अपने जो है अपने लॉसेस को बचने के लिए अब कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। अब ये प्रॉब्लम बताइए, प्रॉब्लम क्या बताइए कि वो एक्सपायर्ड मेडिसिन को सेल कर रहा है। पहला इसमें कोर्स ऑफ एक्शन है, Mister X's worker must be suspended from their jobs. देखिए अब यहाँ पे क्या कर रहा है, ये ऑनर है, ऑनर के अगर वर्कर, क्योंकि अब ऑनर जो वहां पे ऑर्डर देगा वही वर्कर फॉलो करेंगे। अगर हम इन ऑन इन वर्कर्स को सस्पेंड कर देंगे अपनी जॉब से तो क्या होना, तो उसमें एक प्रॉब्लम क्या आएगी, ये अनएथिकल बन जाएगा, क्योंकि जो जो भी ये चीजें कर रहे हैं वो ऑनर के कहने पे ही कर रहे हैं। तो ये आपका पहला जो अनएथिकल होगा, इसलिए क्या होगा, गलत होगा। सेकंड देखिए, Mister X must sell their expired medicine to the low price. अब देखिए एक्सपायर्ड मेडिसिन चाहे आपके किसी भी फॉर्म में हो, ठीक है, वो आपकी जो है कोई भी वैल्यूएबल नहीं होगी, इससे कोई भी हेल्थ प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, कोई भी सिचुएशन बन सकती है। तो अगर वो लो प्राइस पे भी इसको सेल करेगा तो वो भी अनएथिकल होगा, ठीक है, वो भी गलत है। तो इसको भी हम क्या करेंगे, इसको क्रॉस कर देंगे। देखिए नेक्स्ट है, Mister X must be allowed to send the expired medicine to the poor countries in Africa where some medicine is better than nothing. देखिए कुछ जो है मेडिसिन हो जाए, जो है some medicine is better than nothing, कुछ ना होने से कुछ मेडिसिन वहाँ पे अवेलेबल हो रही हैं तो वो ठीक है, तो ऐसा भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये भी अनइथिकल वर्क में ही आएगा, ठीक है। अब देखिए इंडिया से मान लो हम ऐसे सप्लाई कर दें कोई भी मेडिसिन की, ठीक है, आपने आए दिन सुनते हैं आपकी इंडिया से कुछ भी ऐसे ड्रग्स वगैरह में कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, कुछ भी मेडिसिन वगैरह में प्रॉब्लम आ जाती है, तो बाद में क्या होता है उसका असर जो है हमारी जो है रेपुटेशन पे पड़ता है। तो इस तरह की अगर चीज़ करेंगे तो वो जो है अनइथिकल हो गई और इसको अवॉइड करना चाहिए। तो इसका मीनिंग है कि इसका कोई भी यहाँ पे सोल्यूशन प्रोवाइड नहीं किया गया है, अप्रोप्रिएट सोल्यूशन नहीं है। इसका मीनिंग है कि कोई भी हमारा इसमें से फॉलो नहीं कर रहा है, मतलब none is a course of action या नन is following, ठीक है। ओके, तो ये पहला हमारा था इसमें कोर्स ऑफ एक्शन। अगर हम सेकंड की बात करें तो सेकंड हमारा क्या बन रहा है, सेकंड टॉपिक है cause and effect. Cause and effect का ध्यान रखना है कि कॉज क्या होता है, कारण, ठीक है, इफेक्ट है प्रभाव। तो क्या होता है, कोई भी चीज, कोई भी प्रभाव जब पड़ता है उसका पीछे कुछ ना कुछ कारण होगा। तो ये दोनों इंडिपेंडेंट भी, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड भी हो सकते हैं, ये इंडिपेंडेंट भी हो सकते हैं कि किसी और चीज, कोई और कॉज है उसका उसका इफेक्ट बन रहा है, ठीक है, या ये कॉज अलग से हो गया, किसी और चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये इफेक्ट अलग चीज को रिप्रेजेंट। कुछ यहाँ पे हमें जो है बताया गया है, इसमें कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, इसको हम देखते हैं। देखिए इमीडिएट कॉज की बात हो रही है, तो इमीडिएट कॉज क्या होता है? इमीडिएट कॉज जो होता है it is immediately it immediately precede the effect. मतलब जो भी इफेक्ट है, जैसे मैं अगर बात करूं यहाँ पे कोई भी, अगर मैं ऐसे मतलब यहाँ पे इस तरह से आ, अगर पेन को ऐसे टच करता हूँ तो जो है टच करना मतलब मेरा क्या हुआ, यहाँ पे इससे प्रेशर पड़ा और यहाँ पे एक डॉट बना, तो ये इफेक्ट क्या बना, ये डॉट बन गया, यहाँ पे रेड मार्क आ गया। तो कॉज क्या बना, मैंने इसको पेन को टच किया यहाँ पे, ठीक है, स्टाइलस को मैंने टच किया, तो कॉज क्या बना, इसका इमीडिएटली पहले जो मैंने काम किया वो उसका कॉज बन गया, और उसके बाद जो यहाँ पे जो चीज हुई वो उसका इफेक्ट बन गया, ठीक है। प्रिंसिपल कॉज, प्रिंसिपल कॉज का क्या मीनिंग है? Principal cause is the most important reason behind the effect. कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है जिसके बाद जो है ये इफेक्ट हुआ, ठीक है, वो हमारा क्या बनेगा, principal cause. Independent cause, independent cause की अगर हम बात करें, an independent cause doesn't have a direct और indirect relation with the effect. देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि कॉज अलग हो सकता है, कोई और रीजन हो सकता है, उसका जो आगे इफेक्ट है वो कुछ और हो सकता है, ठीक है। तो ये दोनों क्या होंगे, ये एक दूसरे से रिलेटेड नहीं होंगे। इसी तरह से इंडिपेंडेंट इफेक्ट भी आता है, ठीक है। इंडिपेंडेंट इफेक्ट क्या होगा कि वो जो कॉज आपको दिया है उससे डायरेक्टली रिलेटेड नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपने ध्यान रखना है। अब ऐसी भी चीज हो सकती है कि दोनों ही आपको इफेक्ट दिए हों और दोनों ही कॉजेज दिए हों, ठीक है, तो ऐसा भी इसमें देखने को मिल सकता है। अब हम क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, आपको फाइंड आउट कैसे करना है इसमें कि स्टेटमेंट, इसमें आपको देखिए क्वेश्चन का स्ट्रक्चर यहाँ पे दिया है, स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट के बाद ए और बी पार्ट ये आपको दिए गए हैं। जो ये पार्ट वन है, that is जो ऑप्शन ए है ये आपकी स्टेटमेंट ए, ठीक है, इसमें कुछ चीज दी हुई, या तो आपको कॉज दिया होगा या फिर इफेक्ट।
सिमिलरली आपको यहाँ पे भी आपको बी में भी या तो कॉज दिया होगा या फिर इफेक्ट, ये दोनों रिलेटेड भी हो सकते हैं, इंटररिलेटेड हो सकते हैं, या दोनों जो है अगर इफेक्ट हो तो किसी एक कॉज के इफेक्ट होंगे या दोनों आपके दोनों ही कॉजेज होंगे डिफरेंट। तो देखते हैं हम इसमें क्वेश्चन में गिवन क्या है। पहले देखिए, state government has ordered immediate ban on airing certain movie channel. कुछ जो है पर्टिकुलर मूवी चैनल्स हैं उनके बारे में क्या किया गया है, इसमें ऑर्डर दिया उनको बैन करने के लिए, डायरेक्टली बैन करने के लिए बोला है। तो देखिए यहाँ पे ऑर्डर कब देंगे, कुछ ना कुछ हुई होगी, ठीक है, कुछ हैपनिंग्स हुई होगी, उसकी वजह से उन्होंने ऑर्डर दिया स्टेट गवर्नमेंट ने। अब ये क्या बन रहा है, ये हमें लग रहा है कुछ प्रभाव। आपने क्या करना है, आपने फाइंड आउट करना है, तो इसमें एक देयरफॉर वर्ड का यूज आप कर सकते हैं यहाँ पे, देयरफॉर, ठीक है, कि अगर आप इसके बाद इस स्टेटमेंट को बोलने के बाद यहाँ पे देयरफॉर लगा रहे हो तो उससे आपको पता चला अगर वो प्रॉपरली फिट हो रहा है तो उसका मीनिंग है कि ऊपर वाला कॉज नीचे वाला इफेक्ट, या अगर इसके बाद देयरफॉर लगा रहे हो ऊपर तो उसका बन जाएगा। देखिए अब मैं इसका यूज करके देखता हूँ। स्टेट गवर्नमेंट ने ऑर्डर किया immediate ban certain movie channels को, ठीक है, इमीडिएट बैन, और therefore a few social activist have come together and demanded ban on telecasting adult, ban on certain movie channels telecasting adult movies on the television. इन्होंने क्या किया, देखिए अगर मैं देयरफॉर नीचे की तरफ लगाऊं, ए टू बी लगाऊंगा तो अब नहीं बनेगा, बट अगर मैं बी टू ए लगाता हूं, कुछ सोशल एक्टिविस्ट ने जो आए और उन्होंने डिमांड की telecasting adult movies on television, तो उन्होंने क्या किया, इन्होंने बी जो है ये जो बात कही इन्होंने डिमांड की, तो therefore state government has ordered immediate ban on airing certain movie channels, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, उन मूवी चैनल्स को ही बैन कर दिया, ठीक है। तो बी क्या बन रहा है, बी कॉज बन रहा है और ए इफेक्ट बन रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या चल रहा है, यही इसी में इंटररिलेटेड होना चाहिए, सेम टॉपिक की बात चलनी चाहिए। तो B is cause and A is effect, that is option B. देखिए क्या ऑप्शन दी गई है, statement B is the cause and A is the effect, ठीक है। तो ये तो हमारा आंसर है, बट अगर हम पहले ऑप्शन को देखें क्या बोला है, ए कॉज है, बी इफेक्ट है। तीसरा है both statement A and B are independent causes, दोनों ही कॉज है अलग अलग। Both statement A and B are effects of independent causes, अलग अलग इंडिपेंडेंट कॉज है उनके इफेक्ट्स बन रहे हैं। लास्ट देखिए, if both the statement A and B are effects of some common cause, common cause के भी इफेक्ट बन सकते हैं, ठीक है। चलिए जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, इसमें क्या गिवन है, government has tightened security checks at all important places and also at various public places. Government ने क्या किया है, जितने भी सिक्योरिटी चेक यहाँ पे टाइट कर दिए हैं, कितने इंपॉर्टेंट प्लेसेस पे और पब्लिक प्लेस पे, ठीक है। बी क्या बता रहा है, incidents of terrorist attacks are increasing day by day. तो ये क्या बनेगा, ये जो है कॉज बनेगा और उसी का इफेक्ट क्या बनेगा, ए। तभी तो सिक्योरिटी को जो है टाइट किया जाता है। ऐसे बोल सकते हो आप कि incidents of terrorist attacks are increasing day by day, therefore government has tightened security checks, ठीक है। तो ऐसे बनेगा आपका, इसमें भी आपका सेम आंसर आएगा, B is the cause and A is the effect, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, there have been sporadic events of stone pelting throughout the day in the affected area of the city, ठीक है। देखिए स्पोर्टिक इवेंट है, कुछ हुई होगी घटना, उसके बाद जो है ये चला, ठीक है। आगे देखिए, many wounded people were brought to the nearby hospitals from the affected areas of the city. अब देखिए यहाँ पे आपने क्या करना है, आप अगर पहले से दूसरे में देयरफॉर लगाए, देखिए स्पोर्टिक इवेंट हुए सिटी के उस स्पेसिफिक एरिया में, ठीक है, throughout the day affected area of the city, therefore many wounded people, बहुत सारे घायल लोग जो है उनको लेके आए नियर बाई हॉस्पिटल में इस अफेक्टेड एरिया से। तो क्या बन रहा है, ए कॉज बन रहा है, बी इफेक्ट बन रहा है, तो ये क्या बन रहे हैं, इंटर रिलेटेड है, ठीक है, क्योंकि इसमें एक ही जगह की बात की गई है तो फर्स्ट आपका सही बनेगा A cause and B is effect, ठीक है, पहचान ऐसे सकते हैं इसमें। नेक्स्ट देखिए हमारे यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अब आगे देखिए यहाँ पे गिवन है स्टेटमेंट एंड आर्गुमेंट, ये आपका टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि previous year question, previous year में भी ऐसे क्वेश्चन आए थे और आगे भी आने के चांसेस हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, हमें दो चीज दो तरह से क्वेश्चन को फाइंड आउट करना पड़ता है। देखिए पहला गिवन है यहाँ पे, आपको स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट फाइंड आउट करना है, आपको वीक आर्गुमेंट फाइंड आउट करना है। स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट आ गया, जैसे कोई भी स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट के जो सपोर्ट कर रहे हैं जो भी आर्गुमेंट, वो क्या आ गया, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट या स्ट्रेंथनिंग आर्गुमेंट। और जो स्टेटमेंट को वीक कर रहे हैं, ठीक है, उसके अगेंस्ट जो चल रहे हैं वो आ गया वीकनिंग आर्गुमेंट, ठीक है। अब स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट को जो कुछ टॉपिक्स हैं वो इंप्लाई कौन सा करते हैं, ये ध्यान रखना। ये आपको इसमें ऐसा नहीं कि आपको स्टिक रहना है स्टेटमेंट के साथ में, ऐसा नहीं करना है आपको। उसमें यूनि वो बाहर जो आपका जो भी टाइम चल रहा है, जो भी उसमें चल रहा है, सिनेरियो चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग भी सोचना है, ठीक है, कि क्या इसमें हो सकता है, क्या यहाँ पे बात की गई। जैसे कि यूनिवर्सल ट्रूथ, ये आपके कुछ टॉपिक्स है जो कि इंप्लाई कर रहे हैं। यूनिवर्सल ट्रूथ हो गया, एडवाइसेज हो गए, ये आपके स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट होते हैं। Development related like education, nation and social, ये सभी क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट होते हैं अगर डेवलपमेंट के रिलेटेड है, ठीक है। नेशनल सिक्योरिटी, ये भी स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट है, ठीक है। Instruction from supreme authority like president, PM, anyone at higher position, ये भी क्या हो गए, स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट हो गए, ठीक है। जो भी ये एडवाइजरी जारी हो रही है या कुछ भी इन्होंने कोई भी यहाँ पे ऑर्डर दिया है या इंस्ट्रक्शन दी है तो वो आपका स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में आता है, ठीक है। Fact based on experience, experience के ऊपर जो भी फैक्ट्स हैं वो भी आपके स्ट्रॉन्ग आर्गुमेंट में काउंट होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वीकनिंग आर्गुमेंट, एक बात का ध्यान रखना, फिजिबिलिटी भी होनी चाहिए, फिजिबल, फिजिबल होना चाहिए आपको आर्गुमेंट, वो ऐसा ना हो कि हम उसमें इस किसी भी तरह से उसको इमेजिन कर लें, ठीक है। वीकनिंग आर्गुमेंट क्या होगा, माइनर इंपॉर्टेंस के जो भी आपके स्टेटमेंट होगी या आर्गुमेंट होगा, ठीक है, इरेलीवेंट होगा, डायरेक्टली नॉट डायरेक्टली रिलेटेड कुछ और ही टॉपिक उसमें बात कर रहे हैं, अजम्पशन बेस्ड अजम्पशन वहाँ पे लेके चल रहे हैं, कंपैरिजन बेस्ड हम कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है, कि एक पार्ट को दूसरे पार्ट से, हाफ एक्सप्लेन मतलब पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया गया, देखिए यहाँ पे half explain and not properly explain और एम्बिगस, ठीक है, अनक्लियर जो है वो, ठीक है, ये चौथा और छठा सेम ही चीज़ है। आगे है consisting general words like none, no one, each, every, only, all etcetera. तो इन बात, इन चीज़ों का ध्यान रखना, अगर ये भी आते हैं तो वो आर्गुमेंट जो होगा आपका वो वीकनिंग आर्गुमेंट में काउंट होता है। चलिए अब हम इसके क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, should military service be made compulsory in our country. Military service को हमारी कंट्री में का जो है कम, कंपल्सरी करना, कंपल्सरी करना चाहिए हमारी कंट्री में। अब देखिए अपनी कंट्री की बात चल रही है, तो पहला आर्गुमेंट है no it is against the policy of non violence. देखिए ध्यान रखना है कि कोई भी सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी कभी भी आपको इसमें नहीं मिलेगी। पहले थोड़ा सा मैं आपको इसके स्ट्रक्चर के बारे में बता दूं। आपको स्टेटमेंट इस फॉर्म में भी आ सकती है, क्वेश्चन मार्क की फॉर्म में, या स्टेटमेंट आपको दूसरी तरह से भी आ सकता है, कोई पैराग्राफ दिया हो, हमें उसमें से बताना है कि कौन सा उसको सपोर्ट कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा है, ठीक है। इसमें सिंपली हमें देखना है कि कौन कौन से इन टॉपिक्स को इम्प्लाई कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या बोला है कि no it is against the policy of non violence. Country की रक्षा करना, कंट्री की सिक्योरिटी कभी भी नॉन वायलेंस में नहीं आता, ठीक है। वो आपका क्या बनेगा, ये आपका पहला तो वीकनिंग आर्गुमेंट हो गया, ठीक है। सेकंड देखिए, yes every citizen should be protected, should protect his country, ठीक है। देखिए एक और चीज मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, हमें क्या करना है, हमें फिजिबिलिटी भी देखनी है, ठीक है, कि ये फिजिबल है कि नहीं। तो अगर हम अपनी कंट्री की बात करें तो हमारे पास बहुत सारी पॉपुलेशन है, बहुत इनफ पॉपुलेशन है, ठीक है। तो उसमें अगर हम हर एक स्टूडेंट्स को, हर एक सिटीजन को एक हम इसमें लेके आए, मिलिट्री सर्विस में लेके आए, तो वो क्या बनेगा, वो इतना जो है बर्डन जो है गवर्नमेंट नहीं ले पाएगी, ठीक है। तो इस वजह से ये फिजिबल नहीं है, ठीक है। तो ये सेकंड भी क्या होगा आपका, ये भी आपका वीकनिंग आर्गुमेंट होगा। तो क्या आएगा, none of is a strong argument. अब देखिए सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे, should excavation at historical sites be funded by the government. क्या इनको गवर्नमेंट को फंड करना चाहिए एक्सकावेशन, ठीक है। अब हिस्टोरिकल साइट्स की बात करें तो वहाँ पे क्या मिलते हैं हमें, हमें आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं। आर्टिफैक्ट से हमें क्या पता चलता है, हमें हिस्ट्री पता चलती है। अब पहला इसमें आर्गुमेंट है, yes such excavation reveal the history of the nation.
ठीक है, ये तो चलो ठीक है, सही है, बट हम देखेंगे इसमें कि सेकंड आर्गुमेंट क्या बोला है, no the expenditure is really high and valuable things really found. तो क्या होता है जब, जब भी हम एक्सपेडिशन करते हैं उसमें, ठीक है, जो भी यहाँ पे एक्सकावेशन करते हैं, तो उस केस में क्या होता है, यहाँ पे एक्सपेंडिचर तो एक तो बहुत ज़्यादा होगा, सेकंड क्या होगा कि कोई भी जैसे वैल्यूएबल चीज़ें जो होती हैं, जो आर्टिफैक्ट्स हैं, वो रेयरली मिलते हैं। अब अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें, ये भी आपका स्ट्रॉन्ग बन रहा है, ये भी स्ट्रॉन्ग बन रहा है, बट इन दोनों में कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर कौन सा है, ज़्यादा स्ट्रॉन्गर आपका बी बन रहा है सेकंड पार्ट। तो क्या आएगा, only second argument is stronger. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे बोला गया है इसमें, ये क्वेश्चन आपका इसमें बोला गया कि क्लासीफाई करना, आपसे यहाँ पे आपको ऐसे बोला जाए कि स्ट्रॉन्ग कौन सा बन रहा है और वीक कौन सा बन रहा है। अब ऐसे आपको स्टेटमेंट दी है कि cow should not be allowed within the metropolitan cities. Metropolitan cities की बात चल रही है, ठीक है, जो बड़ी सिटीज हैं, कि काउस को अलाउ नहीं करना चाहिए। अब देखिए पहला इसमें बोला है no there are thousands of people who are dependent on the fresh milk given by cows within the city limits every morning. तो क्या है, बहुत सारे ऐसे हैं जो कि इस पे डिपेंड करते हैं और उनको क्या चाहिए, उनको जो मॉर्निंग में मिल्क चाहिए, ठीक है। बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे आदमी हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे हैं जो कि उनको पालते भी हैं। तो ये जो है आपका पहला स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट बन रहा है इसके साथ में, बट अब अगर हम देखें तो ये इस स्टेटमेंट को वीकन कर रहा है, ठीक है। क्या बोल रहा है यहाँ पे, cow should not be allowed within the metropolitan cities. तो उसमें बोला है कि नहीं, उनको अलाउ करना चाहिए क्योंकि उस पर क्या कर रहे हैं, बहुत सारे लोग डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इस स्टेटमेंट के अगेंस्ट बात कर रहा है, तो ये क्या होगा, ये वीकनिंग, वीकनिंग आर्गुमेंट है, ठीक है। तो ये आपका वीकनिंग आ गया, यहाँ पे मैं डब्ल्यू लिख देता हूँ, ठीक है। आगे देखिए, yes most cows owner do not take care of their cows and due to this they tend to cause many accidents. तो ऐसा भी होता है, ठीक है, अगर आप जनरली देखें तो ये चीज़ होती है। तो क्या आएगा, अब इस स्टेटमेंट को ये सपोर्ट कर रहा है, ये बोल रहा है कि काउज अलाउड नहीं होने, ये बोल रहा है कि हाँ ये नहीं होने चाहिए, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है आपका स्ट्रॉन्गर आर्गूमेंट है, स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट है। थर्ड की बात करें, क्योंकि समय सिर्फ क्लासीफाई करना है, no cows are sacred animals and Indians are extremely religious in nature. तो अगर हम इसकी बात करें, यहाँ पे बात चल रही थी कि इनको सिटी की लिमिट में अलाउ करना चाहिए कि नहीं, बट यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो काउ जो है सेक्रेड एनिमल है, बट ये तो ऐसा कुछ भी ऐसे नहीं कर रहा। तो यहाँ पे कुछ और जो है टॉपिक शुरू हो चुका है, इस वजह से ये जो है एक वीकनिंग आर्गूमेंट है, ठीक है। और आगे देखें, yes there is There is lot of dirt and pollution in the metropolitan cities. तो देखो यहाँ पे इस काउस की कोई अलाउ करना चाहिए कि नहीं, बट यहाँ पे भी कुछ और टॉपिक यहाँ पे शुरू कर चुके हैं, तो क्या आएगा, ये भी आपका वीकनिंग आर्गूमेंट है। तो क्या बनेगा, only second is the stronger strong argument, बाकी आपके वीकनिंग आर्गूमेंट इसमें काउंट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे टॉपिक्स, आई होप आपने इनको अच्छे से गो थ्रू कर लिया होगा, ठीक है। And that is the end of the video. Thank you for your cooperation and please be sure to like this video and subscribe this channel. Thank you.